और चलिए आगे बढ़ते हैं। आजमगढ़ में हत्या के आरोपी से पुलिस की मुठभेड़ हुई है। कचहरी से आपको बता दें कि अभियुक्त फरार हो गया था और इसके बाद आरोपी जितेंद्र यादव के पैर में गोली लगी थी। मामले के बाद लापरवाह थानेदार पर भी कार्रवाई की गई है। एसपी अनुराग आर्य ने आपको बता दें कि थानेदार को निलंबित किया है। हत्या के मामले में लापरवाही बरती गई थी, यह आरोप है थानेदार पर भी। इसी के साथ महनाजपुर ग्राम पंचायत के दक्षिणपुरा की ये पूरी घटना है। शैलेंद्र लाल अपर पुलिस अधीक्षक की तरफ से आपको बता दें कि ये जानकारी दी गई है। महराजनाथपुर पंचायत के दक्षिणपुरा का ये पूरा मामला है, जहां पर कचहरी से अभियुक्त फरार हो गया था। लापरवाही के आरोप थानाध्यक्ष पर भी लगाए गए थे, जिसके बाद पुलिस की मुठभेड़ में आरोपी के पैर में गोली लगी।
आज सुबह मैनाजपुर पुलिस के द्वारा कल मैनाजपुर में हुई हत्या के अभियुक्त जितेंद्र यादव को कचहरी के पास से हिरासत में लिया गया और हत्या में प्रयुक्त असला की बरामदगी के लिए इसको ले जाया गया। वहां पर जितेंद्र यादव द्वारा झाड़ियों में रखी बंदूक के साथ तमंचे से पुलिस के ऊपर फायरिंग करी गई व वहां से भागने का इसके द्वारा प्रयास किया गया। पुलिस के द्वारा आत्मरक्षार्थ व कंट्रोल फायरिंग करी गई, जिसमें जितेंद्र यादव के दाहिने पैर में गोली लगी है व इसको पुनः पकड़ लिया गया है। प्राथमिक उपचार के बाद जितेंद्र यादव को जिला चिकित्सालय इलाज के लिए भेज दिया गया है।